एपिसोड फाइव में जिया उससे कहती है, क्या तुम एक ह्यूमन हो? इन सालों में तुमने अपने ग्रैंडपा का बिल्कुल भी ख्याल नहीं रखा, यहाँ तक कि वो मर भी गए और तुम यहाँ पर पार्टी कर रहे हो। छी, मुझे तो तुम पर घिन आती है, कहकर वो वहाँ से चली जाती है। यूनिंग सोचता है, मेरे ग्रैंडपा मर गए, ऐसा कैसे हुआ? क्या अब तक सब कुछ ठीक नहीं हुआ है? आगे 2006 का टाइम दिखाया जाता है, जहां सब लोग गेम जीतने की खुशी में पार्टी कर रहे थे। यूनिंग वहां से जल्दी ही निकल जाता है तो जिया भी उसके साथ ही वहां से निकल जाती है। ये देखकर लियांग को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। आते वक्त जिया को ग्राउंड में एक पपी दिखाई देता है तो उसे वो अपने साथ ले आती है। जिया उस पपी को लेकर घर जाती है तो उसकी मॉम उसे घर में रखने से साफ मना कर देती है, जिससे जिया सैड होकर बाहर ही बैठ जाती है। तो योनिंग उसके पास आता है और पपी को अपने साथ रख लेता है। ये देखकर जिया बहुत ही हैप्पी हो जाती है। दूसरे तरफ ओल्ड यूनिंग इस लाइफ में उसके साथ क्या हुआ ये पता करने के लिए जिया के घर जाता है, पर उसकी मॉम उसे देखकर दरवाज़ा बंद कर देती है। उसके पापा पूछते हैं कि क्या हुआ, तुम इतने गुस्से में क्यों हो? वो बताती है कि झाओ का पोता आया था, दस सालों के बाद आज जाकर जिया को ढूंढते हुए यहाँ आया है। दस सालों तक हमने झाओ का इतना ख्याल रखा, उसने यहाँ तक कि एक लेटर भी नहीं लिखी। कोई बच्चा इतना क्रूएल कैसे हो सकता है? ये सारी बातें योनिंग भी बाहर से सुन रहा था। वो वहीं पर ही सैड होकर बैठ जाता है। जिया आती है तो वो उससे पूछता है कि ग्रैंडपा की डेथ कैसे हुई? वो कहती है, तुम अब ये मुझसे पूछ रहे हो, इतने दिनों तक कहाँ थे? वो जिया के हाथ को पकड़ लेता है तो उसे फ्लैशबैक दिखाई देने लगता है।
ग्रैंडपा घर की सफाई कर रहे थे और उनके पैर में भी चोट लगा था। अचानक उनका पैर मुड़ा और वो सीढ़ियों से नीचे गिर गए, जिससे उनकी डेथ हो गई। जिया अपना हाथ छुड़ा लेती है, कहती है, आज ग्रैंडपा के डेथ का सातवां दिन है, मुझे लगता है कि तुम्हें लास्ट बार उनसे मिलने जाना चाहिए, पर तुम्हें अपने पार्टियों से फुर्सत मिले तब ना। वो उससे पूछता है कि उनके पैर पर चोट कैसे लगी। जिया कहती है, ऐसा दिखाना बंद करो जैसे तुम्हारी मेमोरी लॉस हो गई है, ये सब तुम्हारी ही वजह से हुआ है, कहकर ऊपर चली जाती है। पर योनिंग को तो इसके बारे में कुछ भी याद नहीं था। वो अपने पुराने घर जाता है। उसके दिमाग में वही सारी बातें चल रही थी कि मैं इतने सालों तक ग्रैंडपा से दूर क्यों रहा, मेरे इंग्लैंड जाने के बाद क्या हुआ। इधर 2006 में योनिंग अपने मोम का लेटर पढ़ रहा था। वो उसे बर्थडे विश करती हैं और अपने पास आने के लिए कहती हैं। वो कहता है, आप तो मेरे बर्थडे भी भूल गए हो मोम। अगले दिन क्लास में सर बताते हैं कि समर में तुम लोगों का एग्जाम होने वाला है, इसलिए खूब मेहनत से अपनी पढ़ाई करना और उन्हें टेस्ट पेपर सॉल्व करने देते हैं। सब बच्चे पेपर सॉल्व करने लगते हैं, पर जिया तो पेपर में कम और घड़ी के तरफ ज़्यादा ध्यान दे रही थी और बार बार अपना फ़ोन चेक कर रही थी कि तभी सर भी उसी के तरफ ही आने लगते हैं, जो देखकर जिया के पसीने छूटने लगते हैं।
क्योंकि सर ने अगर क्लास के टाइम फ़ोन यूज़ करते देख लिया तो उसे अच्छी खासी डांट पड़ने वाली है। पर सर उसे छोड़कर यूनिंग से अपना फ़ोन उठाने के लिए कहते हैं जो उसके पैर के नीचे ही पड़ा था। वो जिया का ही पुराना फ़ोन था जो उसके तरफ़ गिर गया था। सर उससे कहते हैं कि तुम एक अच्छे स्टूडेंट हो, पर ऐसे क्लास में फ़ोन यूज़ नहीं कर सकते, और उसे अपने ऑफ़िस चलने के लिए बोलते हैं। जिया तो बस उसे जाते हुए देख रही थी, क्योंकि उसकी वजह से अब योनिंग को डांट पड़ने वाली है। क्लास के बाद जिया टीचर को सब कुछ एक्सप्लेन करने जाती है। दूसरे तरफ़ योनिंग को तो अच्छी खासी डांट पड़ रही थी कि तभी उनके क्लास टीचर आते हैं। सर उनके स्टूडेंट को खुद ही संभालने के लिए कहकर वहाँ से चले जाते हैं। टीचर उससे कहते हैं कि मैंने तुम्हें पहले ही स्कूल के रूल के बारे में अच्छे से समझाया था ना, पर तुमने ऐसा क्यों किया? इस बार मैं तुम्हारा फ़ोन वापस कर रहा हूँ, पर आगे से ऐसी गलती कभी मत करना। तो वो चुपचाप फ़ोन लेकर वहाँ से चला जाता है। कैंटीन में सब जिया के लिए परेशान हो रहे थे। योनिंग आता है तो उसे पूछने लगते हैं कि जिया कहाँ है, वो तुम्हारे पीछे ऑफ़िस गई थी। वो कहता है मुझे क्या पता कि वो कहाँ पर है, और अपना खाना खाने चला जाता है। ये सुनकर वो लोग उसे बंद पड़े हॉल में ढूँढने जाते हैं, वो वहीं पर ही थी। वो लोग उसके फ़ोन के बारे में पूछते हैं तो वो बताती है कि ये फ़ोन योनिंग ने ही मुझे लाकर दी है। गाँव कहती है कि वो बहुत कोल्ड है पर दोस्ती अच्छे से निभाता है, खासकर जिया के लिए। जिया सबको बताती है कि म्यूजिक प्रोग्राम के लिए टिकट नहीं मिले, इसी के लिए ही वो तब से फ़ोन पर लगी थी। यांग कहता है अब हम क्या करें, टिकट के लिए 500 पॉइंट चाहिए। जिया सैड होकर कहती है कि अगर हमारे पास पैसे होते तो इतना सोचना नहीं पड़ता। दूसरे तरफ ओल्ड यूनिंग अपने ग्रैंडपा के फोटो को देखकर सोच रहा था कि अगर उनके पैर में चोट नहीं लगी होती तो वो सीढ़ियों से नहीं गिरते, पर उन्हें चोट कैसे लगी, और घर पर उनके रिपोर्ट को तलाश करने लगता है। स्कूल से घर आते वक्त जिया उसे अपने साइकिल पर बिठा लेती है। उन दोनों को साथ में जाते देखकर लियांग को अच्छा नहीं लगता। योनिंग घर आता है तो ग्रैंडपा उसे खाना खाने बोलकर कॉल पर बात करने चले जाते हैं। कॉल पर योनिंग की मॉम थी जो अपने दूसरे बेटे को अब्रॉड भेजने के लिए अपने पापा से पैसे मांग रही थी। ये बात योनिंग भी सुन लेता है और उनसे फ़ोन लेकर दोबारा कॉल मत करना बोलकर काट देता है। इधर ओल्ड यूनिंग को भी उनका रिपोर्ट मिल जाता है। उसे पता चलता है कि तेरह साल पहले कार एक्सीडेंट में उनका पैर इंजर्ड हुआ था। उसे याद आता है कि उसी के पीछे जाकर ग्रैंडपा का एक्सीडेंट हुआ था। ये देखकर वो तुरंत ही जिया को मैसेज करता है और उससे योनिंग के बारे में पूछने लगता है। वो देखकर बताती है कि योनिंग कहीं चला गया है और ग्रैंडपा भी उसके और ग्रैंडपा भी उसे रोकने उसके पीछे चले गए।
वो कहता है, उन दोनों को रोको, उन्हें ब्रिज के पास जाने मत दो, वरना उन दोनों के साथ कुछ बुरा हो जाएगा। तो जिया भी तुरंत उन्हें रोकने निकल जाती है। ग्रैंडपा रोड पर इधर उधर उसे ढूंढ रहे थे। आखिरकार बहुत ढूँढने के बाद जिया को यूनिंग मिल ही जाता है और वो उसे ब्रिज के तरफ़ जाने से रोकने लगती है कि तभी फिर से टाइमलाइन चेंज हो जाता है।
अब यूनिंग अपने आप को लंदन में पाता है। उसे याद आता है कि जिया ने उसे जाने से रोक दिया था।
जिससे ग्रैंडपा का एक्सीडेंट भी नहीं हुआ। जिया उसे मैसेज करती है, मिशन कंप्लीट, क्या अब उसके लाइफ में सब कुछ ठीक है? ये देखकर वो अपने फ्रेंड यांग को कॉल करता है जो अभी कैफ़े में काम कर रहा था। वो कहता है, तुम्हें मेरा नंबर कैसे मिला? हम कितने ही सालों से टच में नहीं हैं। वो कहता है, मेरे ग्रैंडपा कैसे हैं? मैंने तुम्हें ग्रैंडपा का ख्याल रखने के लिए कहा था ना, और इसके लिए मैं हर महीने तुम्हें पे भी करता हूँ। वो कहता है, ये तुम क्या बोले जा रहे हो, तुमने मुझे ऐसा कभी नहीं कहा। वो कहता है, अच्छा अभी मेरे ग्रैंडपा कैसे हैं? तो वो बताता है कि सॉरी ब्रो, तुम्हारे ग्रैंडपा कुछ दिन पहले चल बसे। ये सुनकर उसे फिर से धक्का लगता है। अब भी वो अपने ग्रैंडपा को बचा नहीं पाया था। वो सोचता है कि मैंने कार एक्सीडेंट तो रोक दिया था, फिर ऐसा कैसे हो गया? और इसी सस्पेंस के साथ ही ये एपिसोड यहीं पर एंड होता है। इस ड्रामा के इतने ही एपिसोड अवेलेबल हैं। अगर नेक्स्ट एपिसोड आते हैं तो मैं आपके लिए तुरंत ही एक्सप्लेन कर दूंगी। Thanks for watching.